गाइस तो आज हम आपके लिए पाँच बहुत बड़ी जॉब अपडेट लेके आ गए हैं और पहली Oracle की तरफ से आ रही है, दूसरी PayPal, Cognizant, Moody Analytics and SquareOps Technologies की तरफ से। तो बिल्कुल आपका टाइम न वेस्ट करते हुए आपको ये बता दें कि सारी अप्लाई लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो डायरेक्टली वहाँ से जाके आप अप्लाई कर दीजिए, बिल्कुल टाइम न वेस्ट करिए। और अगर आपको अप्लाई करने के दौरान कोई डाउट है कि कौन से ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं किस ईयर वाले, तो फिर आप ये वीडियो देखिए, हम डायरेक्टली आपको टेस्ट लिंक पे लेके चलते हैं और बताते हैं कि कौन कौन सी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, कौन कौन एलिजिबल है सारी जॉब अपडेट के लिए। तो ठीक है, पहली जॉब PayPal जॉब की तरफ से आ रही है। तो यहाँ पे ये अप्लाई लिंक भी आपको डायरेक्टली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आएँगे तो ये आपको अप्लाई अप्लाई नाउ की बटन मिल जाएगी and you can just see it out here that the location will be Hyderabad and job type will be software development. और ये इन्होंने कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है, सम रिक्वायरमेंट, तो ये चीज़ आप पढ़ लीजिएगा और यहाँ से आप डायरेक्टली आके अप्लाई कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और आई थिंक सो सबको ग्रैब करना चाहिए इसे। तो ये देख लीजिएगा इसको, ये PayPal की तरफ से जॉब आ रही है। Now we are moving on to our next job opportunity that is coming out from SquareOps. तो ये लिंक्डइन का पोस्ट है, ये लिंक भी आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से यहाँ रिडायरेक्ट हो जाइए। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये hiring interns, we are hiring interns with PPO offer for 2022 pass out candidate. तो जो भी कैंडिडेट 2022 में पास आउट होंगे, जो इस समय फाइनल ईयर में हैं, वे ज्वाइन कर सकते हैं जनवरी से इंटर्न के लिए शुरू के पाँच छः महीने, ठीक है। तो इंटर्नशिप करने के बाद वो इंटर्नशिप ऑफर पीपीओ ऑफर में चेंज हो जाएगा। रोल आपका जो होगा वो होगा जूनियर डेवऑप्स इंजीनियर का, और क्राइटेरिया में strong analytical analytical and problem solving skill. छः पोजीशन है टोटल, छः ओपनिंग है। जो भी इंटरेस्टेड है वो अपना रेज्यूमे सेंड करना है H R at the rate square oops dot com पे, और सब्जेक्ट जो मेंशन करना है मेल में वो लिखना है DevOps internship position for 2022। तो ये आप कर सकते हैं, ये भी मेरे हिसाब से बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आपको पहले इंटर्नशिप ऑफर मिलेगी, जनवरी से आपकी ज्वाइनिंग होगी और पाँच छः महीने बाद वो इंटर्नशिप ऑफर आपका पीपीओ में चेंज हो जाएगा। और फाइनल ईयर ग्रेजुएट जो कि इस समय फाइनल ईयर में है 2022, 2022 पास आउट वाले बच्चे सब इस पर अप्लाई कर सकते हैं। ये लिंक भी आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आके डायरेक्टली आप ये अप्लाई कर सकते हैं। इनको मेल भेज दीजिए, सब्जेक्ट नेम रखिएगा DevOps internship position for 2022। Now we are moving on to our next job update that is coming out from Cognizant. तो Cognizant के द्वारा एक नई जॉब अपडेट आ रही है जो कि पोजीशन होगी एसोसिएट प्रोजेक्ट की बेंगलोर कर्नाटक में। तो ये लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ से आप आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसके बारे में आप पढ़ लीजिए कि क्वालिफिकेशन क्या है, ग्रेजुएट, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट, ये सारे एलिजिबल हैं। रिक्वायरमेंट क्या है, and project estimation, design and analysis, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए और पढ़ने के बाद आप यहाँ पे आके, यहाँ पे आप आके यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मस्ट हैव स्किल में क्या मांगा है, core API, H T M L five and portal C M S. और गुड टू हैव स्किल, अगर आपको हाइबरनेट आ रही है, यू एम एल आ रहा है, जे एस आर आ रहा है, स्प्रिंग एम वी सी आ रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। ये फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी है। डे आपका सिर्फ टाइमिंग डे में ही होगा और अप्लाई लिंक आपको डायरेक्टली यहाँ मिल जाएगा। यहाँ से आप आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो आप आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Now we are moving on to our next job date that is coming out from Oracle. ये भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ पे आप आएंगे तो ये डायरेक्टली अप्लाई नाउ की बटन है, आप यहाँ से आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। एंड आप इसके बारे में पढ़ लीजिए कि what are the responsibility, what are the skill set that is essential for this job. And minimum, minimum requirement ये है कि you must have a bachelor degree और अबव, ठीक है, and proficient with English, any other language will be a plus. तो अगर आपको कोई और फॉरेन लैंग्वेज आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, बट इंग्लिश में प्रोफिशिएंट होने चाहिए और कम से कम एक साल का कस्टमर सपोर्ट एक्सपीरियंस होना चाहिए। कॉल सेंटर एक्सपीरियंस को प्रेफर दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ है, Oracle की तरफ से जॉब आ रही है और अच्छी जॉब है। तो जिसको भी एक साल का एक्सपीरियंस हो कस्टमर सपोर्ट में या फिर कॉल सेंटर में, वो आके यहाँ पे डायरेक्टली अप्लाई कर दे और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। Oracle नाम भी बहुत बड़ा है, तो देख लीजिए आप लोग। जॉब कैटेगरी सपोर्ट की होगी यहाँ पे and location will be Hyderabad Telangana. तो यहाँ से आके आप अप्लाई नाउ कर सकते हैं। ये भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप डायरेक्टली वहाँ से आके अप्लाई कर दीजिए। And the last job date that is coming out from Moody's. तो moodys एनालिटिक्स की तरफ से ये जॉब आ रही है, summer internship programme 2022 India and 2022 finance and technology internship. Qualification आप चेक कर लीजिएगा यहाँ से। Student from diverse background and academic discipline with a strong focus on computer science, software engineering, finance and liberal arts. और दूसरी बात यह है कि स्टूडेंट हुआ ग्रेजुएटिंग बिटवीन दिसंबर 2022 टू जून 2023, फाइनल ईयर के बच्चे बिल्कुल एलिजिबल हैं। तो यहाँ से आप आइए और डायरेक्टली इसमें अप्लाई कर दीजिए। समर इंटर्नशिप प्रोग्राम इंडिया के तहत अप्लाई टू जॉब, ये रही लिंक, यहाँ से आप आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। एंड बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये, तो इसको, अ, आप जल्दी से जल्दी इसको ग्रैप्स करिए। और सिटी गुड़गांव होगी। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछिए। And once again thank you for watching the video.